अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे एकदम परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ बहुत ही बेहतरीन, बहुत टेस्टी sheer khurma. बस आप इस रेसिपी को फॉलो करके अपना sheer khurma बनाइए और बेफिक्र हो जाइए, बहुत मज़े का बनेगा आपका sheer khurma. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो लीटर यानी कि तकरीबन आठ कप दूध लिया हुआ है। full fat दूध का इस्तेमाल कीजिएगा, तभी आपका परफेक्ट sheer khurma बनेगा। हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने का वेट करेंगे और फिर गैस की फ्लेम को मीडियम करके इसको तकरीबन दस मिनट पकाएंगे, जिससे कि जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी होता है वो इवेपोरेट हो जाता है और बहुत ही क्रीमी हमारा sheer khurma बनकर तैयार होता है। अब यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं जिनको मैंने भिगो कर बारीक चॉप कर लिया है। छः छुआरे लिए थे, सूखे वाले छुआरे लिए थे, आप चाहें तो खजूर जो सॉफ्ट वाली होती है वो भी ले सकते हैं। और ये काजू लिए थे तकरीबन बीस बाईस और पिस्ते लिए थे बीस बाईस और दो टेबल स्पून के करीब चिरौंजी लिया मैंने और अठारह से बीस किशमिश ले लीजिएगा और बीस पच्चीस ले लीजिएगा बादाम। इन सभी को भिगो कर इनका छिलका उतार कर फाइन चॉप करना है। किशमिश को मैंने नहीं भिगोया था और बाकी की सभी चीज़ों को मैंने भिगो कर छिलका उतार कर यूज़ किया है। अब एक पैन ले लेंगे, तकरीबन तीन टेबल स्पून के करीब देसी घी इसमें हम डाल देंगे। हमें यहाँ पर इस रेसिपी में टोटल जो घी यूज़ करना है वो चार टेबल स्पून है। अब जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो हम इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको रोस्ट कर लेंगे। हमें इनका बहुत कलर नहीं बदलना है, लेकिन इनको रोस्ट करना है जिससे कि थोड़े से क्रंची हो जाएंगे और इनका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो गए, इनको हम निकाल लेंगे। और अब इसी पैन के अंदर हमें रोस्ट करनी है सेवई। तो अभी इसमें घी है, इसी घी के अंदर मैं डाल देती हूँ सेवई। तो मैं डाल रही हूँ वन एंड हाफ कप यानी कि पिचहत्तर ग्राम सेवई। मैंने बारीक वाली सेवई ली है, लेकिन आप थोड़ी सी मोटी वाले भी ले सकते हैं। अब हमें यहाँ पर सेवई को मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है लगातार चलाते हुए। तो मैं इसमें तकरीबन एक टेबल स्पून देसी घी और डालूंगी, मुझे घी कम लग रहा है। तो कुल मिलाकर चार टेबल स्पून घी का यूज़ होगा ड्राई फ्रूट्स और सेवई को फ्राई करने में। और इस तरह से जब सेवई गोल्डन हो जाएगी, बस हमें गैस ऑफ कर देनी है और अभी इसको साइड में रखना है। इधर दूध को पकते हुए तकरीबन दस मिनट हो गए और अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई किए थे वो ड्राई फ्रूट्स हमें इसमें डाल देना है। अब ड्राई फ्रूट्स डालकर मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे तकरीबन बीस मिनट के लिए। हमें यहाँ पर दूध को इतना पकाना है कि दूध का एक हिस्सा रिड्यूस हो जाए और तीन हिस्सा यहीं पर रह जाए। बहुत ज़्यादा रिड्यूस नहीं करना है, लेकिन हाँ एक हिस्सा इसका रिड्यूस करेंगे। तो आपको चम्मच इसमें बीच बीच में चलाते रहना है। अगर आप चम्मच चलाना छोड़ देंगे तो फिर दूध नीचे लग सकता है और आपके sheer khurma का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो तकरीबन बीस मिनट मैंने इसको पकाया था। अब जब बीस मिनट हो जाए ना आपके, तब आपको डाल देनी है इसके अंदर जो आपने सेवई रोस्ट की है। और सेवई डालकर मिक्स करेंगे, साथ में आधा कप चीनी डाल देंगे। मैं यहाँ पर condensed milk भी यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने आधा कप चीनी यूज़ की है। लेकिन अगर आप condensed milk नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि ये बग़ैर condensed milk के भी अच्छा बन जाता है, तो आप तकरीबन एक कप चीनी का यूज़ कर सकते हैं।
अब यहाँ पर सेवई और चीनी डालकर मैंने इसको पाँच से छः मिनट और पकाया। बस मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट और पकाना है आपको। सेवई फूल जाएगी और शुगर भी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगी और इस तरह का आपका सेवई का टेक्सचर आ जाएगा। तो इस पॉइंट पर आपको इसमें डाल देना है condensed milk. बिल्कुल लास्ट में ही जाएगा इसमें condensed milk. Three by four cup के करीब मैं condensed milk यूज़ करूँगी और वज़न में तकरीबन 300 ग्राम है। तो जो एक 400 ग्राम का टिन आता है ना, तो उसमें से मैंने वन बाई फोर बचा लिया था, वन बाई फोर हिस्सा उसका, बाकी का मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैंने इसमें डाल दिया छोटी इलायची का पाउडर एक टीस्पून और दो टीस्पून मैंने kewra water भी डाला है, खुशबू अच्छी आती है उससे। और बस खूब अच्छे से मिक्स करके एक डेढ़ मिनट मैंने और पकाया condensed milk डालकर। और बस यहाँ पर हमारा sheer khurma बनकर तैयार है। टोटल जो ये प्रोसेस है ना टू sheer khurma पकने का, तीस से पैंतीस मिनट में आपका बेहतरीन sheer khurma बनकर तैयार हो जाएगा। बस जो आपको प्रिपरेशन करनी है वो ड्राई फ्रूट्स को भिगो कर उनको फाइन चॉप करना है और बाकी की प्रोसेसिंग बहुत क्विक है, एकदम झटपट बन जाता है। और इस तरह एकदम क्रीमी और बहुत ही टेस्टी हमारा sheer khurma बनकर तैयार है। मैंने यहाँ पर condensed milk यूज़ किया है, आप चाहें तो मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं या फिर इन दोनों ही चीज़ों को स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने इसको थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए गुलाब की सूखी हुई पंखुड़ियाँ डाल दी हैं जो कि एडिबल हैं, लेकिन आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ मैंने एक अच्छे लुक के लिए डाली हैं। और बस यहाँ पर हमारा sheer khurma बनकर तैयार है। आप इसको गर्म भी सर्व कर सकते हैं या फिर ठंडा भी सर्व कर सकते हैं अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। I hope sheer khurma की आसान और बहुत टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई ज़रूर करिएगा और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
और।
Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।